हेलो फ्रेंड्स, आज हमने जो recipe बनाई है ना, सबसे पहले तो आप उसकी लेयरिंग देखिए, उसका टेक्सचर देखिए। ये देखिए, ये इतनी टेस्टी मिठाई है फ्रेंड्स कि ये मुंह में रखते ही घुल जाएगी। हलवाई से भी इजी वे में बनाई है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इसे। ये इसके लिए मैंने शुगर सिरप ले ली है। जो हमने बकलावा बनाया था ना, उसकी शुगर सिरप बच गई थी। तो जितनी शुगर सिरप है हम उतना ही काजू लेंगे, लेकिन पहले शुगर सिरप को हम गाढ़ा करेंगे क्योंकि ये गाढ़ी नहीं थी, तो इसको मीडियम फ्लेम पे रख लेंगे हम। और इसमें मैं 1/4 टीस्पून ये नींबू का रस डाल लूँगी और इसको तब तक पकाना है जब तक कि इससे जल्दी जल्दी से बड़े बड़े से बबल ना आने लगे या इसका कलर हल्का सा ब्राउन ना हो जाए। तो ये देखिए, आप देख सकते हैं कितने बड़े बड़े बबल्स आ रहे हैं इसमें और इसका कलर भी हल्का ब्राउन हो गया है। तो बस हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे। और ये मैंने उसके बराबर ही काजू ले लिए, 100 ग्राम काजू होंगे ये। तो इसको हम कोर्सली ग्राइंड करते हुए फाइन पाउडर बना लेंगे हम इसका। ये देखिए, ऐसा फाइन पाउडर बना लेंगे इसका हम। अब ये मैंने 1 टेबल स्पून घी ले लिया है, क्योंकि काजू भी हमारे कम ही है तो घी भी कम ही लगेगा। अब बस इसमें हम लो फ्लेम पे इस काजू के पाउडर को भून लेंगे। बस कुछ सेकंड के लिए भूनना है फ्रेंड्स, हमें इसका कोई कलर चेंज नहीं करना है, बस एक रोस्टी सा टेस्ट चाहिए हमें इसमें। तो ये देखिए, ये भुन गया है अच्छे से। तो फ्लेम को ऑफ कर लेंगे। ये देखिए, बिल्कुल मावे की तरह हो गया है ये। अब जो हमने शुगर सिरप तैयार करके रखी थी ना, ये देखिए, ये ऐसी गाढ़ी होनी चाहिए और कलर ऐसा हल्का ब्राउन होना चाहिए। तो इसको हम इसमें मिला लेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम इसको। और मिक्स करके हम इसको ठंडा होने देंगे पहले। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी recipe पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट करके भी बताएं कौन सी सिटी से आप मेरा वीडियो देख रहे हैं। और अगर कोई recipe आप देखना चाहते हैं तो उसका भी कमेंट करें, मैं ज़रूर ट्राई करूंगी बनाने की। तो ये देखिए, एक डोसा बन गया है, लेकिन इसको हमें अभी ठंडा करना है, छूने जैसा होना चाहिए ये। अभी ये गर्म है। ये देखिए, ये ठंडा हो गया है। अब हम इसको ऐसे खींच खींच के रोल करते जाएंगे, जिससे इसमें अच्छे से तार बनेंगे। ध्यान रखें तार को तोड़े नहीं, इतना ना खींचे कि ये बीच में से टूट जाए। ये देखिए, ऐसे सॉफ्टली खींचते रहें और इसे इकट्ठा करते रहें। और ये काम इसके ठंडा होने पर ही करें फ्रेंड्स, वरना आपके हाथ जल सकते हैं। ये देखिए, अब इसको हम ग्रीस की हुई प्लेट में रख लेंगे और अच्छे से सेट कर लेंगे। अब इसको रूम टेम्परेचर पे ही सेट होने रखेंगे। तो ये सेट होने के बाद मैं आपको काट के दिखा रही हूँ ये कितनी मखमली बनी है।
एकदम मक्खन की तरह कट रही है, देख रहे हैं ना फ्रेंड्स आप। तो ये इसका टेक्सचर भी देखिए आप कितना अच्छा बना है, ये देखिए कितनी अच्छी लेयर्स नजर आ रही है। तो ये हमारी हलवाई से भी परफेक्ट बनी हुई kajubite तैयार है। तो फ्रेंड्स आपको ये recipe कैसी लगी कमेंट करके बताना ना भूलें, और आप भी ऐसे इजी वे में ये kajubite घर पे बनाएं और इसको एंजॉय करें या फिर गिफ्ट में दें। Thank you.